वीर बाल दिवस वीर बाल दिवस गुरू गोबिंद सिंग जी के साहिबजादों के बलिदान को सम्मान देने के लिए मनाया जाता है सिखों के दसवे गुरू, गुरू गोबिंद सिंग जी के शौर्य से तो हम सभी भली भांती परिचित हैं उनके बेटे भी उनहीं की भांती वीर पर अक्रमी थे। उनके बेटों को 26 दिसंबर के दिन मुगलों के द्वारा शहादत दे दी गई थी। इस दिन को वीर बाल दिवस के रूप में मनाने का निरने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 2021 में लिया था। इसे मनाने की शुरुआत पहली बार 26 दिसंबर 2022 को की गई। 1704 इसवी के समय में मुगलों ने भारत पर अपना आतंक मचा रखा था। मुगल शासक औरंग जेब ने अपने शासंकाल में कई भारतियों का धर्मानतरं करवाया। इसलाम कबूल न करने वालों को बेरहमी से मरवा दिया गया। जब उसने गुरू गोबिंद सिंग जी के दोनों साहिबजादों से इसलाम कबूल करने को कहा तो उन्होंने इसका विरोध किया। वे दोनों अपने धर्म के लिए शहीद हो गए। और अंगजेब ने दोनों साहिबजादों को दिवार में चुनवा दिया और उनके सिरों को धर से अलग कर दिया। उस समय भी साहिब जादे जबजी साहिब का पार्ट कर रहे थे। शहादत के समय इन वीरों की आयू मात्र 9 और 6 वर्ष थी। मात्र इतनी सी उम्र में गुरू गोबिंद सिंग के सपूतों ने इसलाम कबूल करने के स्थान पर शहादत को चुना पर अपना धर्म नहीं छोड़ा। नमन है ऐसे भारत के सपूतों को जिन्हों ने अपने देश धर्म के लिए अपने प्रानों का बलिदान दिया।